स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सबको Gorakhpur Metro project लेकर कुछ ताज़ा अपडेट देने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको आगे भी ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहे। तो दोस्तों अब हम वीडियो में आगे चलते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि Gorakhpur Metro को लेकर काफ़ी अच्छी खुशखबरी यह है कि बहुत जल्द जो है Gorakhpur Metro का कार्य जो है स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही केंद्र सरकार ने जो है अपना बजट पास किया है। उन बजट में जो है 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों के लिए भी मेट्रो के लिए जो बजट होता है उस बजट का भी प्रावधान किया गया है। और आपको बता दूं कि फ़िलहाल केंद्र सरकार के पास देश के सिर्फ पाँच शहरों से मेट्रो का प्रस्ताव मिला हुआ है। उन शहरों में देहरादून, कोझिकोड, जम्मू, गोरखपुर और नासिक, यानी कि फ़िलहाल जो है इन शहरों में ही मेट्रो बनने वाला है। और अगर Gorakhpur Metro की बात की जाए तो दोस्तों तो गोरखपुर में मेट्रो चलने का जो रास्ता है वो साफ हो चुका है, क्योंकि Gorakhpur Metro को लेकर जो है ऑलरेडी सेंट्रल गवर्नमेंट की पीआईबी ने नवंबर 2021 में ही हरी झंडी दे दी थी। उसके बाद से जो है Gorakhpur Metro को जो है बजट का इंतजार था और फाइनली इस केंद्र सरकार के इस बजट में जो है देश के 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में मेट्रो चलाने के लिए बजट मिल चुका है। और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि अगले कुछ महीनों में ही Gorakhpur Metro को लेकर बजट की भी घोषणा केंद्र सरकार से भी कर दी जाएगी। उसके पश्चात जो है गोरखपुर में मेट्रो का काम भी स्टार्ट हो जाएगा। और अगर ऐसे Gorakhpur Metro की अगर शुरुआत से बात की जाए तो सन 2017 में गोरखपुर मेट्रो प्रपोज्ड हुआ था। उसके बाद दो साल डीपीआर बनाने में ही लग गया। 2019 में डीपीआर बनकर तैयार हुआ। तत्पश्चात 2020 में गोरखपुर डीपीआर को उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने हरी झंडी दे दी। उसके पश्चात गोरखपुर के डीपीआर को जो है केंद्र सरकार के पास भेजा गया। केंद्र सरकार के पास में जो है केंद्र सरकार के पीआईबी ने भी हरी झंडी दे दी, जो कि सन 2021 के नवंबर माह में दी थी। और उसके पश्चात जो है ऐसा अंदाज़ा लगाया जाने लगा कि गोरखपुर में बहुत जल्द मेट्रो का काम स्टार्ट हो सकता है। और लगभग सन 2022 में जो है जर्मन बैंक भी गोरखपुर विजिट की थी। उस जर्मन बैंक ने भी गोरखपुर में मेट्रो चलाने के लिए लोन देने की भी घोषणा कर दी। उसके बाद जो है Gorakhpur Metro का काम में जो है कुछ ज़्यादा तेज़ी नहीं आई और अब जाकर जो है अब एक बार फिर से उम्मीद यह जग चुकी है कि बहुत जल्द Gorakhpur Metro जो है का इसका काम जो है स्टार्ट हो सकता है। अब उत्तर प्रदेश में अगर मेट्रो की बात की जाए तो दोस्तों इस टाइम आगरा मेट्रो भी बनकर तैयार हो चुका है। बहुत जल्द उसका उद्घाटन होने वाला है, यानी कि इसी चुनाव के पहले जो है आगरा मेट्रो का जो भव्य उद्घाटन भी हो जाएगा। अब आगरा मेट्रो के बाद जिस शहर की बारी है तो वो है मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी का शहर गोरखपुर। तो दोस्तों गोरखपुर में जो है बहुत जल्द मेट्रो का काम स्टार्ट होने वाला है। और ये जो आप वीडियो में देख रहे हो ये है Gorakhpur Metro का थ्री डी व्यू, जो कि गोरखपुर के गोरखनाथ क्षेत्र का थ्री डी इमेज है।
गोरखपुर में मेट्रो बनने के बाद कुछ ऐसा ही दिखाई देगा, कुछ ऐसा स्टेशन होगा। और गोरखपुर में जो है मेट्रो की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता भी है, क्योंकि दोस्तों गोरखपुर में जो है काफ़ी, गोरखपुर जो है काफ़ी तेज़ी के साथ तरक्की कर रहा है। कमर्शियल सेक्टर हो, इंडस्ट्रियल सेक्टर हो, रेजिडेंशियल सेक्टर हो, हर सेक्टर में जो है गोरखपुर काफ़ी तेज़ी के साथ ग्रो कर रहा है। और गोरखपुर में जो है हर रोज़ गोरखपुर के आसपास के ज़िलों के लोग, बिहार के लोग, नेपाल तक के लोग गोरखपुर में जो है अपना इलाज, शिक्षा और और रोज़गार के लिए गोरखपुर में आते हैं। इसलिए भी गोरखपुर में मेट्रो जो है काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी है। और गोरखपुर जो है पूर्वांचल के सबसे बड़े शहर में से एक है। और अकेले अपने पूर्वांचल की आबादी जो है वो पाँच करोड़ से भी ज़्यादा है। तो इसलिए भी इस गोरखपुर शहर का एक अपना एक काफ़ी बड़ा महत्व है पूर्वांचल क्षेत्र में। तो इसलिए भी यहाँ पर मेट्रो की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता भी है। और गोरखपुर में सारी सुविधाएँ भी पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो चुकी हैं। यहाँ पर एम्स है, बड़ा एयरपोर्ट है, चिड़ियाघर है। इसके अलावा IT park का भी काम काफ़ी तेज़ी के साथ चल रहा है। अगले दो चार छः महीने में IT park भी बनकर तैयार हो जाएगा। और जैसे ही IT park बनकर तैयार हो जाएगा, गोरखपुर जो है एक बहुत बड़े IT hub के रूप में भी डेवलप होने लगेगा। ये जो आप इमेज में देख रहे हो, बनने के बाद IT park कुछ ऐसा दिखाई देगा जो कि गोरखपुर के गीडा के सेक्टर सेवन में इसका निर्माण कार्य कराया जा रहा है। और IT park के अलावा बड़ी बड़ी कंपनियों का जो है गोरखपुर में रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट भी चल रहे हैं। बड़ी बड़ी टाउनशिप जो है गोरखपुर में बन रही हैं। उन बड़ी बड़ी टाउनशिप में चाहे से वो देश की one of the biggest company में से एक ओमैक्स ग्रुप की टाउनशिप हो, वो भी गोरखपुर में लॉन्च होने वाली है, जो कि इसी साल के मई जून महीने में लॉन्च हो जाएगी। ओमैक्स ग्रुप भी लगभग सौ एकड़ एरिया में अपना टाउनशिप लॉन्च कर रही है। इसके अलावा मुंबई की कंपनी लोधा ग्रुप भी गोरखपुर में अपना टाउनशिप लॉन्च कर रही है। लोधा के अलावा और भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो गोरखपुर में अपने प्रोजेक्ट जो है लॉन्च कर रही हैं। बड़ी बड़ी इंडस्ट्री लग रहे हैं गोरखपुर में। गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे पर जो है देश का दूसरा सबसे बड़ा पेप्सिको प्लांट भी बनकर तैयार हो चुका है। अगले महीने उसका भी उद्घाटन होने वाला है। और आपको बता दूं कि अडानी ग्रुप जो है लगभग एक हज़ार करोड़ रुपए की लागत से गोरखपुर में भी अपना प्लांट की स्थापना करने जा रही है। इसको ज़मीन पसंद भी आ चुकी है। इसके अलावा लुलु ग्रुप जो है गोरखपुर के कालेसर एरिया में यानी सेक्टर ग्यारह के आसपास जो है पाँच एकड़ एरिया में अपना शॉपिंग मॉल भी बनाने जा रही है। और दस दस फरवरी को जो है ये दोनों कंपनियों के जो अधिकारी हैं वह गोरखपुर विजिट करने वाले हैं। और गीडा में काफ़ी बड़ा एक कार्यक्रम भी आयोजित होने वाला है और उसमें मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी भी सम्मिलित होंगे। और बता दूं कि गोरखपुर जो है फाइव स्टार होटल्स का भी हब बनता जा रहा है। गोरखपुर में होटल ताज बन रहा है, जबकि रिसेंटली अभी गोरखपुर में दो फाइव स्टार होटल पहले से भी मौजूद हैं। इसके अलावा एक और रामायणा ग्रुप का फाइव स्टार होटल भी लगभग बनकर तैयार हो चुका है। यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो गोरखपुर जो है हर सेक्टर में तेज़ी के साथ ग्रो कर रहा है। और अगर आप पाँच साल बाद के गोरखपुर की अगर बात करें तो दोस्तों अगले पाँच साल बाद जो अपना गोरखपुर होगा वह काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुका है। इसलिए दोस्तों गोरखपुर में मेट्रो की आवश्यकता काफ़ी ज़्यादा है।
तो वहीं दूसरी तरफ गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे भी जो है वो भी ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो चुका है। जैसे गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे चालू हो जाएगा तो उस क्षेत्र में भी काफ़ी ज़्यादा आर्थिक गतिविधियां भी बढ़ने वाली हैं। तो दोस्तों ओवरऑल हम यह कह सकते हैं कि आने वाले टाइम में गोरखपुर जो है काफ़ी तेज़ी के साथ डेवलप करने वाला है। और गोरखपुर को एक और काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट जो है, जो कि लंदन आई का प्रोजेक्ट है, यह प्रोजेक्ट भी शहरवासियों को बहुत जल्द मिलने वाला है। और बता दूं कि जीडीए ने इसके लिए आवेदन निकाला था और इसके आवेदन को लेकर लंदन आई बनाने के लिए फ्रांस, ब्रिटेन और यूएस की भी कंपनियां आगे आ चुकी हैं, जो कि गोरखपुर के लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी है। तो वहीं एक एक तरफ जो है गोरखपुर का आउटर रिंग रोड का भी काम जो है अस्सी फीसदी पूरा हो चुका है, बस कुछ काम रह गया है। उन कुछ काम में जंगल कौड़िया से लेकर जगदीशपुर के बीच का जो हिस्सा है उसका भी काम जो है स्टार्ट हो चुका है। तो बहुत जल्द मैं आप सबको गोरखपुर रिंग रोड के उस हिस्से पर भी मैं अपडेट देने वाला हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं हम फिर किसी नए वीडियो में, फिर किसी नए अपडेट के साथ।